कि यहां पर किसी अलग मैंतर्स ब्रूफ कर रहा हूं तो को हमने पहले स्टडी किया था प्रिएस वीडियो में आपको बताया है कि ए और टूपाइंट्स ए और बी जो हैं टूपाइंट्स हैं अगर इनको हम जोएन करते लाइन सेग्मेंट बन जाएगा करतें फिर हम कोई भी पाइंट इस प्रेपनियूलर सेटर पर लें जासे ने लिए प्रेटिस पॉइंट इसे टिकर गोए जो मेंट इसका मतलब क्या हुआ पी पॉइंट होगा पी इस क्या होगा इको डिस्टेंट होगा फ्रॉम पॉइंट एंड किस पॉइंट से फॉइंट एंड किस पॉइंट से तो देखो अगर पी क्यो डिस्टेंट है ए और बी पाइंट से तो कब पॉसिबल है जब पी जो है लाई करेगा इस पी लाइस ऑन दा परपेंडिकुलर बाइस सेक्टर ठीक है परपेंडिकुलर बाइस सेक्टर ओफ लाइन जोइनिंग point A and B जब हमने A और B पाइंड को मिलाने पर ठीक है बनाया है इसका मतलब क्यों हैं और QA A point और B point से ब्राबर दूदी करवा, यानि कि Q is equidistant from point A and B, ठीक है, that implies Q क्या करेगा, Q lies on perpendicular bisector, तो perpendicular bisector प्लाही करेगा, ठीक है, Offline joining, Offline joining, point A and B, ये छीज़ा है समुझ में, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक हरो ये first and second part दोण में कर रहां इक रहां है, अब डीक हरो, तो यहां से हमारे पास क्या क्या कि जो हमारे पास पी-पाइंट है क्यूपाइंट है वो कहां लाई कर रहे हैं प्रेपेंडिवर बाइसेक्टर ओफ लाइन जॉइनिंग एंड बी यह इसका प्रोब था चोटा समय